लाला झाऊलाल अपनी पत्नी के साथ काशी के ठठेरी बाजार के ऊपर के एक मकान में रहता था। नीचे की दुकानें किराए पर थीं जिनका सौ रुपये मासिक किराया आता था। बच्चे उनके अभी थे नहीं, पति पत्नी मजे से रहते थे। खाने पीने की कोई कमी न थी। एक दिन झाऊलाल की पत्नी ने 250 रुपए की मांग की। वे एकदम घबरा गए कि पत्नी की फरमाइश कैसे पूरी करेंगे। उन्होंने इतने रुपए कभी इकट्ठे नहीं देखे थे। साथ ही पत्नी ने यह भी कह डाला कि यदि वे नहीं दे सकते तो वह अपने भाई से मांग लेगी। उन्होंने पत्नी को साफ मना किया कि वे अपने भाई से भीख नहीं मांगेंगी। वे सात दिन के अंदर अंदर उसे पैसों का इंतजाम कर देंगे। चार दिन तक रुपयों का कोई प्रबंध न हो पाया। झाऊलाल को अपनी पत्नी के सामने इज्जत की फिक्र होने लगी। पांचवें दिन उन्होंने अपने मित्र पंडित बिलवासी मिश्र को सारी कहानी सुनाई। उन्होंने भी अगले दिन तक कुछ न कुछ प्रबंध करने का वायदा किया। सातवां दिन आ गया, पंडित जी रुपए लेकर नहीं आए थे। लाला जी चिंता में डूबे छत पर टहल रहे थे। उन्होंने पीने के लिए पानी मंगवाया। नौकर के न होने पर उनकी पत्नी एक टेढ़े से लोटे में पानी भर लाई। वह लोटा उन्हें कतई पसंद न था। छत की मुंडेर किनारे पर खड़े होकर पानी पी रहे थे कि लोटा हाथ से छूट गया और नीचे गली में जा गिरा। झाऊलाल के आंगन में भीड़ लोटे के गिरते ही गली में शोरगुल होने लगा और लाला जी के आंगन में भीड़ एकत्रित हो गई। भीड़ में मुख्य व्यक्ति एक अंग्रेज था जिसके हाथ में लोटा था। वह सिर से पांव तक भीग गया था। मालूम हुआ कि पहले तो लोटा दुकान के छज्जे पर गिरा, उसमें से पानी उछला जिसने अंग्रेज को सिर से पैर तक भिगो दिया। अंग्रेज का लाल पीला होना जैसे ही अंग्रेज के ऊपर लोटा गिरा और वह भीग गया तो वह झाऊलाल को गालियां देने लगा। लाला जी को उस दिन पता चला कि अंग्रेजी ज़बान में भी अनगिनत गालियों का भंडार है। बिलवासी जी का अंग्रेज को शांत करना भी झाऊलाल के मित्र पंडित बिलवासी जी ने अंग्रेज को शांत करते हुए उसे कुर्सी पर बिठाया और भीड़ को बाहर भेज दिया। अंग्रेज ने पंडित जी से पूछा कि क्या वे लाला झाऊलाल को जानते हैं, लेकिन बिलवासी जी ने साफ इनकार कर दिया कि वे उन्हें नहीं जानते। उन्होंने साथ ही यह भी कहा कि वे तो उसे कुछ पागल लगते हैं।
अंग्रेज भी कहने लगा कि हाँ, उसे भी वे एक खतरनाक पागल ही दिखते हैं। इन दोनों की बातचीत सुनकर लाला जी को तो अत्यधिक गुस्सा आ रहा था। बिलवासी जी ने तो अंग्रेज को यहाँ तक कह डाला कि आपको लाला जी खिलाफ पुलिस में रिपोर्ट करनी चाहिए। अंग्रेज तैयार हो गया और पुलिस स्टेशन का रास्ता पूछने लगा। पंडित जी ने उसे भार ही कहा कि पहले वे उससे ये लोटा खरीद लें क्योंकि वह साधारण लोटा न होकर एक ऐतिहासिक लोटा है। लोटे की मनगढ़ंत कथा पंडित बिलवासी मिश्र जी अंग्रेज को कथा सुनाने लगे कि सोलहवीं शताब्दी में बादशाह हुमायूं शोरशाह से हारकर सिंध के रेगिस्तान में मारा मारा फिर रहा था। उसे बहुत प्यास लगी थी। तभी एक ब्राह्मण ने उसे इसी लोटे से पानी पिलाया। जब अकबर दिल्ली का सम्राट बना तो उसने उसी ब्राह्मण को ढूंढकर दस सोने के लोटे दिए और इसे उससे वापस लिया। अकबर इसी लोटे से वजू करते थे, अर्थात नमाज पढ़ने से पूर्व हाथ पैर धोया करते थे। इसीलिए इसका नाम पड़ गाया अकबरी लोटा। अगर म्यूजियम वालों को इस लोटे का पता चल जाए तो वे इसकी मुंह मांगी कीमत देंगे। पंडित व अंग्रेज में लोटा खरीदने की होड़। पंडित और अंग्रेज दोनों ने ही लोटा खरीदने की चाहत व्यक्त की व एक दूसरे को बताया कि उन दोनों को ही पुरानी व ऐतिहासिक चीजों का शौक है। दोनों में लोटा खरीदने की होड़ लग गई। अंग्रेज ने उन्हें बताया कि वह तो अभी भी नीचे दुकान से पीतल की पुरानी मूर्तियां खरीद रहा था। पंडित जी ने कहा कि जो लोटे के अधिक दाम लगाएगा वही लोटा खरीद ले जाएगा। दोनों बोली लगाने लगे। पचास रुपए से बोली शुरू हुई और पाँच सौ रुपए पर जाकर समाप्त हुई। अंत में अंग्रेज ने उसे खरीद लिया। अंग्रेज का डीगे हाँकना व खुश होना। अंग्रेज लोटा पाकर बेहद खुश था। उसने बताया कि अब उसका मित्र जो पुरानी चीजें खरीदने का शौकीन है उसके पास यह लोटा देखकर ईर्ष्यालु हो उठेगा। अंग्रेज ने अपने मित्र के जहांगीरी अंडे के बारे में बताया कि उसका मित्र जब इसे लाया था तो उसने मुझे बहुत चिढ़ाया था। सभी के पूछने पर यह जहांगीरी अंडा क्या है, तो उसने बताया कि जब नूरजहां ने एक कबूतर उड़ा दिया तो बादशाह जहांगीर ने पूछा कि कबूतर कैसे उड़ा, तो नूरजहां ने दूसरा कबूतर भी उड़ा दिया और कहा ऐसे। इस पर जहांगीर बहुत प्रसन्न हुए और तभी से उनसे प्रेम करने लगे। उन्होंने उसी कबूतर के एक अंडे को संभालकर बिल्लौर कांच की हांडी में रख दिया।
बाद में यह अंडा जहांगीरी अंडे के रूप में प्रसिद्ध हुआ। बिलवासी जी ने झाऊलाल को पैसे सहेज कर रखने को दिए। उन्होंने पूछा कि पंडित जी रुपए कहाँ से लाए तो उन्होंने कहा कि इस रहस्य को उनके अतिरिक्त कोई नहीं जानता, केवल ईश्वर जानता है कि उनसे पूछना। लालाजी ने धन्यवाद देने हेतु उन्हें रोकना चाहा, परंतु वे वहां से चले गए। मिश्र जी झाऊलाल के पैसों का इंतजाम करने में जब असफल रहे तो उन्होंने अपनी पत्नी के संदूक से पैसे निकाल लिए थे, लेकिन जब अंग्रेज के द्वारा लालाजी के ढाई सौ रुपयों का इंतजाम हो गया तो उन्होंने रात को पत्नी के गले की जंजीर से चाबी निकाली और पैसे फिर से वहीं रख दिए व फिर से चाबी पत्नी के गले की जंजीर में डाल दी। फिर हंसते हुए गहरी नींद सो जाते हैं और सुबह आठ बजे तक सोते रहते हैं।